गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम साहित्य सागर भीड़ में खोया आदमी पाठ के प्रमुख पात्रों का चरित्र चित्रण और अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ते हैं। तो ये पाठ आठ है। तो चलिए हमने सबसे पहले श्यामला कांत का चरित्र चित्रण पढ़ते हैं। श्यामला कांत एक मध्यवर्गीय व्यक्ति है। उनके परिवार में उनकी पत्नी, तीन बेटे व चार बेटियाँ हैं। श्यामला कांत एक छोटे दो कमरे के घर में रहते हैं। घर इतना छोटा है कि उनके परिवार का निर्वाह भी कठिनाई से हो पाता है। उनकी आर्थिक स्थिति भी ठीक नहीं है तथा अब बड़ी बेटी की शादी भी आ गई है, जिससे श्यामलाकांत की स्थिति और दयनीय हो गई है। श्यामलाकांत जी की पत्नी बीमार भी है। इलाज होना संभव भी नहीं, इलाज होना संभव भी नहीं। घर में बच्चों की भीड़ के कारण कोई सुविधा व्यवस्था भी नहीं है। श्यामलाकांत मेहनती व्यक्ति होने के साथ साथ लापरवाह व्यक्ति हैं। इनकी लापरवाही के कारण ही उनके परिवार की स्थिति करुणिक है, दया के योग्य है। आज बड़ा परिवार उनके लिए समस्या बन गया है। परिवार को सुखी तो रखना चाहते हैं, पर धन के अभाव के कारण परिवार का पालन पोषण, स्त्री की चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने में असमर्थ है। दूरदृष्टि का अभाव है, दूरदृष्टि की कमी है, जो आज उनके कष्ट का कारण बना हुआ है। तो अब हम बाबू श्यामलाकांत की पत्नी का चरित्र चित्रण पढ़ते हैं। बाबू श्यामलाकांत की पत्नी भी अत्यंत सीधी सादी, परिवार की चिंता करने वाली, परिस्थितियों से समझौता करने वाली, लाग लपेट से रहित एक सरल स्त्री है। वह जीवन की मुश्किलों का, कठिनाइयों का धैर्यपूर्वक सामना करती है। स्वयं शारीरिक रूप से दुर्बल, कमजोर होते हुए भी उसे परिवार की अधिक चिंता है। वह अपने पति के मित्र के सम्मुख सामने अपनी समस्याओं को सीधे साधे स्पष्ट तरीके से रखती है। वह एक साधारण भारतीय नारी की प्रतिमूर्ति है। अब हम अन्य प्रश्न पढ़ते हैं। अब देखिए, अब यही देखिए ना, मेरी तबीयत भी ढीली ही रहती है। सोचा था विवाह के कपड़े दर्जी से सिलवा लूँगी। तो प्रश्न क पढ़ते हैं, किसकी तबीयत ढीली सी रहती है और क्यों? श्यामलाकांत की पत्नी की तबीयत ढीली सी रहती है। उसका कारण उसका कारण है बड़ा परिवार और उसके अनुरूप आमदनी का आय का कम होना। धन के अभाव कमी में श्यामलाकांत के बड़े परिवार को ना तो पौष्टिक भोजन मिल पाता है और ना ही स्व स्वच्छ वातावरण। दूसरा कारण मुफ़्त दवा देने वाले अस्पतालों में अस्पतालों में भीड़ और महँगे इलाज के कारण समय पर सही इलाज ना मिल पाना। अतः ऐसी स्थिति में श्यामलाकांत की पत्नी की तबीयत खराब ही रहती है। किसका विवाह है? कपड़े सिलवाने कौन गया? दर्जी ने उससे क्या कहकर इनकार कर दिया? बाबू श्यामलाकांत की बेटी का विवाह है। कपड़े सिलवाने के लिए दर्जी के पास श्यामलाकांत का बड़ा बेटा गया था। दर्जी ने पहले से ही आए कपड़ों का ढेर दिखाकर अपनी मजबूरी ज़ाहिर कर दी, अर्थात इनकार कर दिया। प्रश्न तीन, श्यामलाकांत जी के परिवार में कितने सदस्य हैं? इसके लिए इसके लिए इसके लिए कौन, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? उत्तर श्यामलाकांत जी के परिवार में कुल नौ सदस्य हैं, एक बड़ा परिवार है और इसके जिम्मेदार स्वयं श्यामलाकांत जी हैं। उन्होंने परिवार नियोजन की लापरवाही की और बच्चों की फौज खड़ी कर दी। उन्होंने अनेक समस्याओं को स्वयं ही अपने आप ही जन्म दिया है, जिसका कोई समाधान, जिसका कोई समाधान हल दिखाई नहीं देता। प्रश्न चार, लेखक ने अपने मित्र के घर सबसे बड़ी क्या समस्या देखी? उत्तर, लेखक ने अपने मित्र के घर सबसे बड़ी समस्या ये देखी कि उनका मकान बहुत ही छोटा था, उसमें केवल कमरे, उसमें केवल दो कमरे थे, उनमें बुरी तरह सामान भरा गया था। उसी मकान में उनका नौ प्राणियों का परिवार रहता था। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।